रतन टाटा का नाम भारत के महानतम उद्योगपतियों में शुमार किया जाता है। वह सिर्फ एक सफल व्यवसाय ही नहीं, बल्कि मानवता के प्रति अपने गहरे आदर्श और संवेदनशीलता के लिए भी प्रसिद्ध थे। रतन टाटा ने टाटा समूह की अध्यक्षता करते हुए उसे वैश्विक स्तर पर एक ऊंचे मुकाम तक पहुंचाया। आइए उनके संपूर्ण जीवन पर एक विस्तृत नज़र डालते हैं। प्रारंभिक जीवन और शिक्षा। रतन नवल टाटा का जन्म 28 दिसंबर 1937 को मुंबई में हुआ था। वह एक प्रतिष्ठित पारसी परिवार से ताल्लुक रखते हैं, जो व्यापार और सामाजिक कार्यों में गहरी रुचि रखता था। उनके पिता नवल टाटा और माता सोनू टाटा थे। रतन टाटा जब मात्र 10 वर्ष के थे, उनके माता पिता का तलाक हो गया, जिसके बाद उनकी परवरिश उनकी दादी नवाजबाई टाटा ने की। इस कठिनाई भरे बचपन के बावजूद रतन टाटा ने अपने जीवन में कभी हार नहीं मानी और दृढ़ता से आगे बढ़ते रहे। रतन टाटा की प्रारंभिक शिक्षा मुंबई के Cathedral and John Connon School में हुई। इसके बाद उन्होंने आगे की पढ़ाई के लिए अमेरिका का रुख किया। वहां उन्होंने Riverdale country school, New York से अपनी उच्च शिक्षा प्राप्त की। उन्नीस सौ बासठ में उन्होंने कॉर्नेल विश्वविद्यालय से आर्किटेक्चर और इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री हासिल की। इसके बाद उन्होंने 1975 में हार्वर्ड बिजनेस स्कूल से एडवांस्ड मैनेजमेंट प्रोग्राम भी पूरा किया। टाटा समूह में प्रवेश और आरंभिक संघर्ष। रतन टाटा ने टाटा समूह में अपने करियर की शुरुआत 1961 में की। उन्होंने सबसे पहले टाटा स्टील के शॉप फ्लोर पर काम किया, जहां वह श्रमिकों के साथ काम करते हुए उत्पादन प्रक्रिया को समझने लगे। यह अनुभव उनके लिए बेहद महत्वपूर्ण साबित हुआ क्योंकि इससे उन्हें संगठन के निचले स्तर से लेकर उच्च स्तर तक के कार्यकलापों की गहरी समझ मिली। 1971 में जब रतन टाटा को National Radio and Electronics Company नेको का प्रभारी बनाया गया, उस समय कंपनी बहुत बड़े आर्थिक संकट से गुजर रही थी। रतन टाटा ने कंपनी को उबारने की बहुत कोशिश की, लेकिन 1977 में आर्थिक मंदी के चलते कंपनी को बंद करना पड़ा। यह उनके करियर की एक बड़ी चुनौती थी, लेकिन इससे उन्होंने अपने नेतृत्व क्षमता को और निखारा। टाटा समूह की अध्यक्षता और नेतृत्व। उन्नीस सौ इक्यानवे में जेआरडी टाटा के सेवानिवृत्त होने के बाद रतन टाटा को टाटा समूह का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। उस समय टाटा समूह कई स्वायत्त कंपनियों का एक समूह था, जिनमें से प्रत्येक अपने स्वतंत्र रूप से कार्य करती थी। रतन टाटा ने इन कंपनियों को एक एकीकृत संगठन में बदलने का कार्य शुरू किया। उन्होंने संगठन में आधुनिक प्रबंधन पद्धतियों और वैश्विक व्यापार के लिए रणनीतिक निर्णयों का अनुसरण किया। रतन टाटा का मुख्य उद्देश्य टाटा समूह को वैश्विक मंच पर ले जाना था। उन्होंने समूह की कंपनियों में सुधार किया, अधिक प्रतिस्पर्धात्मकता लाए और अंतर्राष्ट्रीय विस्तार पर ध्यान केंद्रित किया। उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने कई महत्वपूर्ण अधिग्रहण किए, जिनमें टेटली 2000, कॉरस 2007 और जगुआर लैंड रोवर 2008 प्रमुख हैं। इन अधिग्रहणों ने टाटा समूह को वैश्विक व्यापार जगत में प्रमुख स्थान दिलाने में मदद की। प्रमुख उपलब्धियाँ। एक, टाटा मोटर्स और नैनो कार। रतन टाटा के नेतृत्व में टाटा मोटर्स ने भारतीय ऑटोमोबाइल उद्योग में एक क्रांति ला दी। उन्होंने 2008 में दुनिया की सबसे सस्ती कार टाटा नैनो लॉन्च की। रतन टाटा का सपना था कि हर भारतीय परिवार के पास अपनी खुद की कार हो। हालाँकि टाटा नैनो व्यावसायिक रूप से बहुत सफल नहीं हो सकी, लेकिन इसने उनकी दूरदृष्टि और सामान्य जन के प्रति उनकी सोच को प्रदर्शित किया। दो, जगुआर लैंड रोवर का अधिग्रहण। रतन टाटा की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक 2008 में जगुआर लैंड रोवर का अधिग्रहण था। यह अधिग्रहण एक जोखिम भरा निर्णय था, लेकिन रतन टाटा की रणनीतिक दृष्टि ने इसे एक बड़ी सफलता में बदल दिया। आज Jaguar Land Rover Tata Motors का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और इसके मुनाफे में बड़ी हिस्सेदारी रखता है। तीन, टाटा टी और टेटली। 2000 में रतन टाटा ने टाटा टी के माध्यम से ब्रिटिश चाय कंपनी टेटली का अधिग्रहण किया। ये टाटा समूह के अंतर्राष्ट्रीय विस्तार का एक महत्वपूर्ण कदम था, जिसने टाटा टी को वैश्विक बाजार में एक प्रमुख स्थान दिलाया। चार, कॉरस का अधिग्रहण। 2007 में टाटा स्टील ने यूरोपीय स्टील निर्माता कॉरस का अधिग्रहण किया। ये भारतीय इतिहास का सबसे बड़ा विदेशी अधिग्रहण था। इससे टाटा स्टील दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी स्टील कंपनी बन गई। समाज सेवा और मानवता के प्रति योगदान। रतन टाटा को न केवल एक सफल उद्योगपति के रूप में, बल्कि एक दयालु और संवेदनशील व्यक्तित्व के रूप में भी जाना जाता है। उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने अपने मुनाफे का बड़ा हिस्सा सामाजिक कार्यों में निवेश किया है। टाटा ट्रस्ट, जो टाटा समूह का एक प्रमुख अंग है, शिक्षा, स्वास्थ्य, ग्रामीण विकास और अन्य सामाजिक कार्यों में अग्रणी भूमिका निभाता है। रतन टाटा का मानना था कि व्यापार का मुख्य उद्देश्य समाज की सेवा करना होना चाहिए। उन्होंने टाटा समूह की ओर से कई महत्वपूर्ण समाजसेवी कार्य किए हैं, जिनमें ग्रामीण विकास, शिक्षा और स्वास्थ्य सेवाओं के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान शामिल है। उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने कई अस्पताल, स्कूल और अन्य संस्थान स्थापित किए। व्यक्तिगत जीवन। रतन टाटा के जीवन की सबसे खास बात यह है कि उन्होंने कभी विवाह नहीं किया। उनके अनुसार उन्होंने कई बार शादी करने का सोचा, लेकिन परिस्थितियों ने उन्हें कभी ऐसा करने का मौका नहीं दिया। उनका जीवन सादगी और आदर्शों पर आधारित रहा है। वह एकांत प्रिय व्यक्ति थे और अपने निजी जीवन के बारे में बहुत कम ही बात करते थे। इसके बावजूद उनका जीवन लोगों के लिए एक प्रेरणा स्रोत रहा। रतन टाटा को किताबें पढ़ने का बहुत शौक था और उन्हें संगीत भी पसंद था। इसके अलावा वो पशु प्रेमी भी थे और उनके पास कई पालतू कुत्ते थे। रतन टाटा का नेतृत्व शैली। रतन टाटा का नेतृत्व और दृष्टिकोण उन्हें अन्य व्यापारियों से अलग बनाता है।
उन्होंने हमेशा दीर्घकालिक दृष्टिकोण अपनाया और कभी भी तात्कालिक लाभ के लिए नैतिकता से समझौता नहीं किया। उनका नेतृत्व सहानुभूतिपूर्ण, विचारशील और अत्यधिक जिम्मेदार था। उन्होंने हमेशा कर्मचारियों की भलाई पर ध्यान केंद्रित किया और उन्हें संगठन का अभिन्न हिस्सा माना। रतन टाटा ने जोखिम उठाने से कभी परहेज नहीं किया। चाहे वह टाटा नैनो की योजना हो या विदेशी कंपनियों का अधिग्रहण, उन्होंने हर कदम पर नई चुनौतियों का सामना किया और अपने दृढ़ निश्चय और साहस से उन्हें सफलता में बदला। सेवानिवृत्ति। रतन टाटा ने 2012 में टाटा समूह के अध्यक्ष पद से सेवानिवृत्त हो गए। उनके बाद साइरस मिस्त्री को अध्यक्ष नियुक्त किया गया, लेकिन कुछ विवादों के बाद उन्हें पद से हटा दिया गया। इसके बाद रतन टाटा ने कुछ समय के लिए अस्थायी रूप से अध्यक्ष पद का कार्यभार फिर से संभाला। सेवानिवृत्ति के बाद भी रतन टाटा कई सामाजिक कार्यों और स्टार्टअप्स में सक्रिय रहे। वह नवोन्मेषी विचारों को प्रोत्साहित करने में विश्वास रखते और कई युवा उद्यमियों को समर्थन देते। उन्होंने कई नए स्टार्टअप्स में व्यक्तिगत रूप से निवेश, जिनमें से कुछ हेल्थ केयर, शिक्षा और प्रौद्योगिकी से संबंधित हैं। पुरस्कार और सम्मान। रतन टाटा को उनके योगदान के लिए अनेक राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। उन्हें 2000 में भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण और 2008 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, जो भारत के तीसरे और दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान हैं। इसके अलावा उन्हें दुनिया भर के कई प्रतिष्ठित विश्वविद्यालयों से डॉक्टरेट की उपाधि भी प्रदान की गई है। रतन टाटा न केवल एक सफल उद्योगपति थे, बल्कि एक सच्चे मानवीय और समाजसेवी भी थे। उन्होंने अपने जीवन में जो आदर्श और मूल्य अपनाए, वह आज भी लाखों लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत हैं। उनके नेतृत्व में टाटा समूह ने न केवल व्यापारिक सफलता हासिल की, बल्कि सामाजिक विकास में भी महत्वपूर्ण योगदान दिया। उनका जीवन ये सिखाता है कि व्यापार का असली उद्देश्य समाज की सेवा और लोगों की भलाई होनी चाहिए।